अगर आप अपने computer में रैम बढ़ाने की सोच रहे हो तो मैं आपको बताऊं कि रैम बढ़ाने के पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपके मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी कितनी है, क्योंकि रैम बढ़ाने से खाली computer का स्पीड नहीं बढ़ेगा, राइट। अगर मदरबोर्ड की maximum RAM capacity four G B है और आप आठ जी बी का रैम लगा रहे हो तो कोई मतलब का नहीं है, वेस्टेज ऑफ मनी, राइट। तो वो रैम कैसे लगाते हैं, रैम का स्लॉट कब मदरबोर्ड पे कहाँ पे रहता है, ये तो प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा। साथ में हम कैसे चेक करेंगे कि हमारे मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी क्या है, और साथ ही साथ ही में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके सिस्टम का task Manager डिसेबल हो गया तो उसे इनेबल कैसे करते हैं। बहुत सारी बार वायरस की वजह से वो डिसेबल हो जाता है और task Manager हमें बहुत ज़रूरी होता है, तो task Manager को इनेबल कैसे कर सकते हैं या फिर उसको डिसेबल भी करना है तो कैसे कर सकते हैं, वो भी मैं आपको ये टिप्स में बताने वाला हूँ। और तीसरी टिप्स हम ये भी देखेंगे कि अगर आप विंडोज़ 10 ओरिजिनल यूज़ करो तो उसकी Product key आप भूल गए हो या Product key गुम हो गई आपसे, तो उसे हम अपने सिस्टम से कैसे निकालेंगे। ये इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि जब कभी भी आप दोबारा विंडोज़ इंस्टॉल करने जाओगे तो Product key की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ओरिजिनल विंडो या लैपटॉप नया खरीदा है तो उसकी Product key पहले से निकाल के रखो, कैसे निकालना है ये डिटेल में जानना है तो ये तीन टिप्स, यानी कि मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी कितनी है, दूसरा टिप्स है कि task Manager Disable Enable कैसे करना है, और तीसरा टिप्स है कि हम देखेंगे विंडोज़ की ओरिजिनल Product key कैसे हमारे सिस्टम से निकाला जाए। तो ये तीनों टिप्स आपको नहीं पता तो वीडियो पूरा देखिए, पता है तो स्किप कीजिए, सीधी बात, नो बकवास। complete technology चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करके शुरू करते हैं ये वीडियो खास। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप नए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे तो क्लिक कीजिए। साथ ही में हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है लर्न मोर प्रो डॉट कॉम, जो कि मैं आपको सिस्टम के ऊपर जरूर दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वेबसाइट मैंने विजिट की है और उसमें कोर्सेज टैब में जब आप जाओगे तो कोर्सेज में चल रहे ढेर सारे कोर्सेज के डिस्काउंट। अगर आप कोई कोर्स सिक्वेंशियल सीखना चाहते हैं, मास्टर बनना चाहते हैं तो विदाउट एडवर्टाइजिंग ये कोर्स आप यहाँ से सीख सकते हैं। ये कोर्सेज मैंने नए रिकॉर्ड किए, लॉकडाउन के दरमियान मैं फ्री था तो ये कोर्सेज मैंने नए रिकॉर्ड किए न्यूली, और इन कोर्सेज में नए नए ट्यूटोरियल्स भी मैं अपडेट करते जा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास ढेर सारे कोर्सेज है जिसमें कोई भी कोर्सेज का अगर इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप एक कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं। Excel basic to advance course पे आपने क्लिक किया तो यहाँ पे इस कोर्सेज के फीचर्स आपको पता चलेंगे क्या-क्या इस कोर्सेज में आपको मिलने वाला है, राइट। ये फीचर्स आप देख सकते हैं, Course Completion Certificate मिलने वाला है, डाउनलोड ऑल Videos मिलने वाले हैं, लाइफ टाइम के लिए एक्सेस है, लाइफ टाइम के लिए एक्सेस है, थर्टी आवर्स प्लस Videos है एंड ढेर सारी चीज़ें हैं। और आपको कोर्स खरीदने से रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो ऊपर सपोर्ट पेज है जहां पे आपको सपोर्ट में मैंने बताया how to buy course, why should you buy and आपको डाउनलोड कैसे करना है Videos को या फिर Certificate कैसे मिलेगा। सारी चीज़ें ऑटोमेटिक है भाई, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक है, मेरी ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने कोर्स पूरे एडवांस लेवल पे रिकॉर्ड करके रखे है और ज़रूरत पड़ी तो वैसे व्हाट्सअप सपोर्ट है, मेरी टीम आपको हेल्प करेगी, राइट। कुछ भी इश्यू है तो आपको वहाँ पे हेल्प ज़रूर मिलेगा। और आगे चलकर हार्डवेयर का भी कोर्स आने वाला है, तो इस वेबसाइट के नोटिफिकेशन को इनेबल करके रखिए। जैसे वेबसाइट विजिट करते हो तो ऊपर नोटिफिकेशन इनेबल का आइकॉन आ जाएगा, इनेबल करके रखिए, नोटिफिकेशन जो भी कोर्सेज के ऑफर है आपको पता चल जाएंगे। फिलहाल तो ये वेबसाइट के बारे में था, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी। अब बढ़ते हैं हमारे आगे के टॉपिक की ओर।
तो चलिए, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हमें हमारे computer की रैम बढ़ानी है, लेकिन सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि हमारे computer में यानी मदरबोर्ड पे रैम लगती कहाँ पे है। तो इसके लिए मैंने मेरा computer ऑलरेडी ओपन करके रखा है, जो कि आपको दिख रहा है। और computer कैसे ओपन करना है इसके बारे में ऑलरेडी मैंने अपने complete technology चैनल पे वीडियो बनाया, जिसका लिंक ऊपर आई बटन पे है। तो यहाँ पे फिलहाल आपको मदरबोर्ड दिख रहा है, जिसके ऊपर ऑलरेडी एक रैम लगी हुई है मेरी, और मेरी मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी कितनी वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा बाद में computer में कैसे चेक करना है। लेकिन यहाँ पे ये दो जी बी की रैम मैंने ऑलरेडी लगाई है और इसमें एक और स्लॉट है, मेमोरी स्लॉट, ये रैम स्लॉट है, जिसमें मैं एक और दो जी बी की रैम मेरी लगाने वाला हूँ। तो रैम लगाते समय एक बात याद रखना है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये नॉच, ये नॉच यहाँ पे भी मेमोरी स्लॉट में आपको दिखाई देगा और उस नॉच पे ये नॉच आना चाहिए। आप उल्टा रैम नहीं लगा सकते और आप ज़बरदस्ती करोगे तो आपको वहाँ पे गड़बड़ होने वाला है। वैसे भी उल्टा रैम लग ही नहीं सकता, लेकिन आप अगर उसे प्रेशर दोगे तो टूट जाएगा। तो इससे अच्छा कि आप इसे प्रॉपरली ऐसा सीधा लगा दो, ये खांचे में, आई मीन टू से स्लॉट में, स्लॉट में ये प्रॉपरली इंसर्ट होना चाहिए। जब आप इंसर्ट कर रहे हो इसे तो ये वाइट वाला नॉच जो होता है ये पीछे की तरफ रहना चाहिए, ऐसा मैंने प्रेस करके रखा है। और जब मैं इसे ऐसे प्रेस करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा, इस साइड का भी लॉक हो जाएगा। दिखाई दे रहा है आपको रैम प्रॉपरली यहाँ पे लॉक हो चुका है। और रैम निकालना है तो ये वाइट वाला जो नॉच है फिर से मैं ऐसे प्रेस करूंगा और ये लॉक ओपन हो रहा है, दिखाई दे रहा है आपको। और नाउ लाइक एक साइड से मैं ऐसे खींचूंगा तो भी निकल रहा है ये रैम। तो ये दो जी बी का रैम मैंने और इंसर्ट किया क्योंकि मेरी मदरबोर्ड की maximum capacity four G B RAM की है। तो दो जी बी पहले था, दो जी बी मैंने और बढ़ाया। मैं इस पर फोर जी बी डालता तो उसका कोई यूज़ नहीं होता, मेरे बाकी के पैसे वेस्ट ही जा रहे हैं। तो ऐसा क्यों? क्योंकि आपकी मदरबोर्ड की मैक्सिमम कैपेसिटी रैम की कितनी होती है वो आपको चेक करना बहुत ज़रूरी है। अभी हमने ये तो जान लिया कि हमारे मदरबोर्ड में रैम लगती कैसे, मैंने आपको दिखा दिया, राइट। लेकिन ये मेमोरी स्लॉट अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है और एक ही मेमोरी स्लॉट आपके मदरबोर्ड में अवेलेबल है तो आप इस रैम को रिप्लेस कर सकते हैं। इस रैम, ये दो जी बी है, इसके हटाकर चार जी बी लगा सकते हैं अगर आपकी maximum RAM capacity four G B है मदरबोर्ड की। तो तो चलिए अभी computer स्क्रीन पे देखते हैं कि अपने मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी कैसे चेक करते हैं। एक छोटी सी कमांड है, वो आप सीख जाओगे। चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं।
तो चलिए यहाँ पे computer स्क्रीन पे मैं दिखाता हूँ कि अभी मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी कैसे चेक करनी है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले स्टार्ट और आर ये प्रेस कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैंने ऑलरेडी सी एम डी एक कमांड टाइप की है जो आपको टाइप करनी है। कमांड प्रॉम्प्ट इससे ओपन होता है। अगर आप computer के कमांड प्रॉम्प्ट के बारे में जानते हो तो वेल एंड गुड, नहीं जानते तो मैं आपको बताऊं कि ये एक पुराना वर्जन होता था डॉस का, जिसके अंदर बहुत सारे कमांड देके ही ऑपरेटिंग होती थी, राइट। अब इसके बारे में इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं। फिलहाल हमें जो ज़रूरी है वो है ये कमांड, जो कि मैंने यहाँ पे टाइप करके रखी थी already, W M I C mem physical get capacity. अब ये मेमोरी, फिजिकल मेमोरी की मैक्सिमम कैपेसिटी हमें चाहिए, मैक्स कैपेसिटी यहाँ पे एक कमांड है और ये कमांड आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, एज इट इज़ कॉपी करके आप अपने computer में टाइप करोगे और एंटर करोगे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है मैक्स कैपेसिटी Forty one lakh ninety four thousand three zero four K B ये आ रहा है। ओके सो ये जो के बी में आ रहा है इसे आप जी बी में कन्वर्ट करके भी देख सकते हैं। मैं आपको इसको जी बी में कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। ऑलरेडी मैंने गूगल विजिट करके इसमें टाइप करके रखा है। तो ये फोर जी बी मैक्सिमम कैपेसिटी है मेरी मदरबोर्ड की रैम की, यानी कि मेरे मदरबोर्ड में मैं चार जी बी की रैम मैक्सिमम लगा सकता हूँ। अगर मैं वहाँ पे आठ जी बी की रैम लगाऊँ तो मेरा बाकी का पैसा वेस्ट ही है। आठ जी बी का रैम दिखाएगा लेकिन उतना सपोर्ट ही नहीं कर रहा है मदरबोर्ड, तो मतलब ही नहीं है इतना बड़ा रैम लगाने का। सिंपल है ना। तो आपके मदरबोर्ड में जितनी मैक्सिमम रैम कैपेसिटी है उतनी ही रैम आप लगाओगे तो वो अच्छा रहेगा। तो रैम अपग्रेड करते समय आप ये बात ध्यान में रखिएगा, नहीं तो आपका computer स्लो चलने लग गया और आपने आपको किसी ने एडवाइस किया कि भाई रैम बदल दो, रैम अपग्रेड करो, लेकिन रैम अपग्रेड करने के पहले ये कमांड एंटर करके ज़रूर देखो कि भाई आपके मदरबोर्ड में उतनी कैपेसिटी है कि नहीं, और है तो कितनी जीबी की रैम हम और लगा सकते हैं। तो जैसे मेरे पास दो जीबी की रैम पहले से थी और मैक्सिमम मेरी रैम कैपेसिटी है फोर जीबी, तो मैंने दो जीबी की रैम और एक लगा के आपको दिखाई, राइट, उस स्लॉट के अंदर, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया। तो ये सबसे पहले जान लिया कि रैम कैसे हमारे computer में लगाते हैं। तो अब हमारे computer की दूसरी टिप्स की तरफ बढ़ते हैं। और दूसरे टिप्स में मैं आपको बताऊं कि अगर आपने जो लैपटॉप या computer खरीदा है उसका फॉर्मेट करने का वक्त आ गया, आपको लगता है ऐसा, लेकिन आपको चाहिए कि फॉर्मेट करने के बाद आपकी वही विंडोज़ फिर से आ जाए, तो आप रिकवर ऑप्शन आपके पास नहीं है लैपटॉप में अभी, और आप दूसरा विंडोज़ इंस्टॉल करके आपकी जो पुरानी विंडोज़ की की है वो इसमें डालना चाहते हो, तो पुरानी विंडोज़ की की कैसे निकाले अपने लैपटॉप में से, computer में से। तो उसके लिए भी एक सिंपल कमांड है, जो कमांड यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि अपनी Product key जो होती है विंडोज़ की, वो आप इस कमांड से ढूंढ सकते हैं जो कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये कमांड आपको आपके सीएमडी में टाइप करना है और एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करोगे यहाँ पे नीचे आपको Product key मिल जाएगी। फिलहाल तो मैं अपनी Product key यहाँ पे आपको विजिबल नहीं रखूंगा, लेकिन आप इस तरह से ओरिजिनल Product key आपकी देख सकते हैं। जो भी Product key है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी विंडोज़ की Product key। और ये Product key हमेशा निकाल के रखो, अभी भी आप फॉर्मेट नहीं करना चाहते तो भी आप ये Product key कहीं पे लिख के रखो, कहीं पे निकाल के रखो। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं ईमेल वगैरह में तो ये Product key निकाल के रखो, इसलिए क्योंकि आगे चलकर आप जब computer फॉर्मेट करने जाते हैं तो वो ये Product key आप दोबारा एंटर कर सकते हैं, मतलब री इंस्टॉल विंडोज़ कर रहे हैं तो तभी ये Product key इंटर करके विंडोज़ फिर से एक्टिवेट हो जाएगा आपका। हाँ, लेकिन आपका विंडोज़ रजिस्टर है, आपने परचेस किया हुआ है तो ही ये कमांड चलने वाली है। अगर आपका विंडोज़ पायरेटेड है तो I am sorry for that, right. तो ये कमांड कुछ काम की नहीं है आपके। तो ये था टिप्स नंबर टू। तो अब तीसरी टिप्स की तरफ बढ़ते हैं जो कि है काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट में पूछते हैं कि मेरे सिस्टम में, मेरे computer में task Manager जो है, राइट क्लिक करके यहाँ पे task Manager आता है, आपको पता ही है। जो task Manager बहुत हेल्प करता है, अगर आपको कोई प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं हो रहा है तो आप वहाँ से कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो ये task Manager जो है मेरे सिस्टम में डिसेबल हो चुका है, ऐसा मुझे बहुत सारे लोग पूछते हैं। तो, तो ये डिसेबल हुआ task Manager इनेबल कैसे करते हैं, ये task Manager को इनेबल कैसे करना है, ये उनका कहना है। तो चलिए इसके बारे में हम जानते हैं कि डिसेबल अगर इनेबल है तो डिसेबल कैसे करते हैं वो भी देखेंगे, और डिसेबल है तो इनेबल कैसे करते हैं। तो उसके लिए भी आपको करना क्या है, सिंपल आपको स्टार्ट रन में जाना और यहाँ पे आपको टाइप करना है रजिस्ट्री एडिट। एक सिंपल सी कमांड आपको टाइप करना है रजिस्ट्री एडिट। आपको दिखाई दे रहा है मैंने टाइप किया रन कमांड में। Now you can see registry edit, ये मैंने टाइप किया, R E G E D I T, याद रखिए R E G E D I T. ये टाइप करने के बाद आपको करना क्या है, एंटर। देन आपके सामने इस तरह से रजिस्ट्री एडिटर ओपन हो जाएगा। ये ओपन होने के बाद आपको जाना है एच की करंट यूजर में और यहाँ पे बहुत सारे अंदर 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 ऑप्शंस में जाना है। तो इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक आपको पाथ दिया है, उस पाथ को आप डायरेक्टली यहाँ पे पेश कीजिए। देखिए ऊपर मैंने एक पाथ दिया है, करना है। देखिए पाथ में क्या है, एच की करंट यूज़र, इसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर में जाना है, माइक्रोसॉफ्ट में, विंडोज़ में, करंट वर्जन और पॉलिसीज़ में जाना है। जो पाथ मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया एज इट इज़ यहाँ पे कॉपी करो या फिर यहाँ से जाकर आप क्लिक करके उसके अंदर जा सकते हैं। जैसे एच की करंट यूज़र में जाओ, फिर सॉफ्टवेयर में जाओ, फिर माइक्रोसॉफ्ट में जाओ, ऐसा एक एक करके आप जा सकते हैं। लेकिन मैंने पाथ दिया है आपको टाइम सेव करने के लिए, तो यहाँ पे पॉलिसीज़ तक आपको आना है, जो कि पॉलिसीज़ आपकी सिलेक्टेड है। इसके अंदर आपको यहाँ पे सिस्टम नाम ऑलरेडी क्रिएटेड है, तो देखो नहीं है तो आप राइट क्लिक करो इसके ऊपर और न्यू में की करके तैयार करो। राइट क्लिक न्यू की दिखाई दे रहा है, राइट क्लिक न्यू की, पॉलिसीज के ऊपर राइट क्लिक कीजिए, राइट क्लिक न्यू की। याद रखिए क्या मैं कर रहा हूँ प्रोसेस। यहाँ मैंने की पे क्लिक किया, यहाँ पे जैसे आप की पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको की में टाइप करना है सिस्टम, मैं टाइप कर रहा हूँ यहाँ पे, लुक एट दैट, मैंने सिस्टम टाइप किया है और सिस्टम टाइप करके इसको सिलेक्ट रखना है। मतलब आपको यहाँ पे इसके अंदर ही पॉलिसीज के अंदर ही सिस्टम बन के आ जाएगा जब आप उसको की करते हो तो। यहाँ पे राइट क्लिक करना है इसके अंदर और न्यू में जाना है और उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा है D word thirty two bit value, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, राइट। जैसे आप ये क्लिक करोगे यहाँ पे आपके सामने न्यू वैल्यू आ चुका है और इसके अंदर मैं कुछ टाइप कर रहा हूँ जो कि आपको सेम कमांड टाइप करनी है, disable task M G R, right. ये कमांड आपको दिखाई दे रही है, चलो ठीक है, एंटर कीजिए। इस कमांड के ऊपर डबल क्लिक कीजिए। अब इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है, इस डायलॉग बॉक्स में वैल्यू डेटा आपको दिखाई दे रहा है जिसको जीरो मतलब बता रहा है वो, तो हम इसे वन करते, जैसे मैं इसे वन करके ओके करूंगा तो मैं यहाँ पे अगर राइट क्लिक करके आपको दिखाऊं तो मेरा task Manager तो गए हो, यानी कि डिसेबल हो गया, आई मीन टू से। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है task Manager नहीं है, अभी नहीं चल रहा है, क्लिक नहीं हो रहा है। तो ज़्यादातर task Manager कभी-कभी वायरस से डिसेबल हो जाते हैं, वायरस अगर अटैक करता है आपके computer में, तो ऐसे समय में task Manager को इनेबल करने के लिए आप इस की को जाकर मॉडिफाई कीजिए, यहाँ पे जीरो कीजिए, यहाँ पे डिसेबल task Manager की इस वैल्यू को मैंने क्या कर दिया अभी जीरो, डबल क्लिक करके इसके ऊपर, और अब राइट क्लिक करके आप देखेंगे तो यहाँ पे task Manager वापस आ चुका है, इनेबल हो चुका है, आई मीन टू से। सो ये जो मैंने बनाया ये डेफिनेटली आपको समझा होगा कि डिसेबल task Manager मैंने एग्जैक्टली कैसे किया ये, और ये किसके अंदर बनाना है, इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने ये पूरा पाथ दिया है आपको। तो ये तीन टिप्स मैंने आपको यहाँ पे बताई जिसके अंदर हमने देखा कि हमारे मदरबोर्ड की मैक्सिमम रैम कैपेसिटी हम कैसे चेक कर सकते हैं और रैम कैसे हमारे मदरबोर्ड में हम लगा सकते हैं अगर बढ़ानी है तो। दूसरा हमने देखा कि हम अपने विंडोज़ की ओरिजिनल Product key कैसे ढूंढ सकते हैं, और तीसरा हमने देखा कि task Manager को डिसेबल इनेबल कैसे किया जाता है। सो, कैसे लगी ये इन्फॉर्मेशन? जरूर ये तीन टिप्स आपको पसंद आए होंगे, और पसंद आए तो आपने लाइक शेयर और कमेंट किया होगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, और मेरे जितने भी चैनल है उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, तो ज़रूर एक बार विजिट कीजिए, और मेरी वेबसाइट की भी लिंक है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वहाँ से कोर्स खरीद के कुछ एक्सपर्ट आप बन सकते हैं, राइट। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए सीखते रहो, सिखाते रहो, बाय बाय।